नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर वन के इस टॉपिक से और जीएस पेपर टू से भी आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या कंटेस्ट है? कंटेस्ट ये है, ब्रू ट्राइबल पीपल को सेटल करने के लिए त्रिपुरा में एक चार पक्षीय समझौता हुआ है। त्रिपुरा की सरकार, मिजोरम की सरकार, सेंट्रल गवर्नमेंट और ब्रू कम्युनिटी के रिप्रेजेंटेटिव्स के बीच। और इस समझौते को लेके अलग अलग डायरेक्शन से अलग अलग रिएक्शंस आ रहे हैं। तो बेसिक्स की बात हम पहले करते हैं। ब्रू ट्राइबल पीपल हैं, इन्हें रियांग्स भी कहा जाता है। ब्रू कम्युनिटी के लोग रहते हैं नॉर्थ ईस्ट में, त्रिपुरा में, मिजोरम में और साउदर्न असम में। मिजोरम में देखो ये कोलासिब, लुंगलेई, मामित जिलों में रहते हैं। असम, त्रिपुरा इन राज्यों में जो ब्रू कम्युनिटी के लोग हैं वो देखो मेनली हिंदू हैं, जबकि मिजोरम में जो ब्रू कम्युनिटी के लोग हैं वो काफ़ी पहले over the period of time Christianity में कन्वर्ट कर चुके हैं। हुआ कि मिजोरम में ब्रू कम्युनिटी के जो लोग रहते हैं उनके क्लैशेस हुए मिजो कम्युनिटी के साथ, और क्लैशेस के बाद मिजो पीपल ने मिजोरम में यह डिमांड की कि ब्रू कम्युनिटी के लोगों को इलेक्टोरल रोल से निकाल दिया जाए, मतलब उनका जो वोट देने का अधिकार है वो छीन लिया जाए, कि वो क्योंकि वो परंपरागत रूप से मिजोरम के नहीं हैं, ऐसा बोला गया मिजो कम्युनिटी के लोगों के द्वारा। इसका विरोध करने के लिए मिजोरम में ब्रू कम्युनिटी के कुछ लोगों ने हथियार उठा लिए और आर्म्ड ऑर्गेनाइजेशन का निर्माण हुआ। उसी आर्म्ड ऑर्गेनाइजेशन ने अक्टूबर 1997 में एक मिजो फॉरेस्ट ऑफिशियल की हत्या कर दी। बाद में मिजो कमेटी ने भी इसका जवाब दिया और एथनिक वायलेंस स्टार्ट हो गया मिजोरम में। एक तरफ मिजो पीपल, दूसरी तरफ ब्रू कम्युनिटी के लोग। तो देखो इस एथनिक वायलेंस में ऑलमोस्ट चालीस हजार ब्रू कम्युनिटी के लोगों को मिजोरम से भागना पड़ा और वो त्रिपुरा में जाकर सेट हो गए। यहां पर देखो ये मिजोरम है, यहां से ब्रू कम्युनिटी के लोग भागे और उनको त्रिपुरा में सेटल होना पड़ा। तो वो काफ़ी सालों से त्रिपुरा में छह रिलीफ कैंप्स में सेटल्ड थे। Over the period of time काफ़ी सारे प्रयास हुए कि ब्रू कम्युनिटी के लोगों को वापस त्रिपुरा से मिजोरम में रीसेटल किया जाए। तो ऑलमोस्ट नाइन अटेम्प्ट्स किए गए। नवंबर 2010 में एक समझौते के तहत 1622 ब्रू फैमिलीज जो थी, ऑलमोस्ट साढ़े आठ हजार लोग, वो रिलीफ कैंप से वापस जाने के लिए तैयार हुए मिजोरम में। और बाद में भी काफ़ी सारे प्रयास हुए, लेकिन इन प्रयासों का विरोध किया गया मिजोरम में मिजो एनजीओज के द्वारा, खास करके यंग मिजो एसोसिएशन के द्वारा।
तो देखो, ये प्रयास बहुत ज़्यादा सफल नहीं हो सके। अभी भी तीस हज़ार से ऊपर लोग रह रहे थे त्रिपुरा में रिलीफ कैंप्स में। पिछले साल एक समझौता हुआ था। समझौते के तहत ये तय हुआ था कि बत्तीस हज़ार आठ सौ छिहत्तर ब्रू कम्युनिटी के लोग जो रिलीफ कैंप्स में रह रहे हैं वो वापस जाएंगे तो उनको वन टाइम असिस्टेंस दी जाएगी चार लाख रुपए की। इसके अलावा डेढ़ लाख रुपए दिए जाएंगे तीन इंस्टॉलमेंट्स में घर बनाने के लिए, और मंथली असिस्टेंस भी दिया जाएगा दो सालों तक पाँच हज़ार रुपये का डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र से। इसके अलावा एकलव्य रेजिडेंशियल स्कूल्स इस्टेब्लिश किए जाएंगे, उनके लिए परमानेंट रेजिडेंशियल कार्ड दिया जाएगा, एसटी सर्टिफिकेट दिया जाएगा। मतलब इस प्रकार से बहुत से बेनिफिट्स देने की बात हुई थी अगर ये लोग वापस जाते हैं मिजोरम में। बट देखो, डेडलाइन बीत जाने के बावजूद ब्रू कमेटी के लोग वापस त्रिपुरा से मिजोरम में नहीं गए, क्योंकि उनका ये कहना था वहां पर सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, अगर हम चले भी जाते हैं तो हमारी सिक्योरिटी को लेके हमें काफ़ी चिंता है, और दूसरा हमारे लिए वहां पर ऑटोनोमस काउंसिल इस्टेब्लिश की जाए। लेकिन इन मुद्दों पर सहमति नहीं बन सकी और ब्रू कमेटी के लोग त्रिपुरा में ही रह रहे थे रिलीफ कैंप्स में। तो अब क्या हुआ है, अब देखो 16 जनवरी को एक चार पक्षीय एग्रीमेंट साइन हुआ है जिसमें यह डिसाइड हुआ है ये बेनिफिट्स दिए जाएंगे, बट अलाउ कर दिया गया है कि ब्रू कमेटी के लोग जो फिलहाल त्रिपुरा के रिलीफ कैंप्स में रह रहे हैं वो त्रिपुरा में ही सेटल हो सकेंगे। त्रिपुरा में उनको 0.03 एकड़ लैंड दे दिया जाएगा, ये सारे बेनिफिट्स भी दिए जाएंगे, त्रिपुरा का उन्हें वोटिंग कार्ड मिल जाएगा। अब उन्हें वापस मिजोरम में जाने की आवश्यकता नहीं है, अब वो त्रिपुरा में ही रह सकते हैं। तो इस एग्रीमेंट को लेके अब काफी सारे क्वेश्चंस उठाए गए हैं। सबसे बड़ा क्वेश्चन ये उठता है, देखो ब्रू कमेटी के लोग जो भाग कर आए थे मिजोरम से, त्रिपुरा के रिलीफ कैंप्स में रह रहे थे, आपने ऐसा प्रोविजन किया है कि त्रिपुरा में आप रह सकते हो, मतलब आप एथनिक वायलेंस को लेजिटिमाइज कर रहे हो। आपको पूरा ये प्रयास करना चाहिए था जहां से वो भागकर आए थे वहीं पर उनको रीसेटल किया जाए, तब ये एक प्रकार से जस्टिस होता। बट अब तो एथनिक वायलेंस को लेजिटिमाइज करने वाला ये एग्रीमेंट हो गया। दूसरा देखो 2009 में जो ब्रू कमेटी के लोग वापस मिजोरम में चले गए थे उनके लिए ये एग्रीमेंट नहीं है। वो लोग भी तो डिमांड करेंगे ना कि हमको भी इसी प्रकार का बेनिफिट मिलना चाहिए, हमें ये बेनिफिट नहीं मिलेगा तो हमारे साथ इनजस्टिस हो जाएगा। हमने उस समय 2009 में आपकी बात मानी थी और मिजोरम में चले गए थे, बट ये सारे बेनिफिट्स जो आप उन लोगों को दे रहे हो जो जिन्होंने उस समय आपकी बात नहीं मानी थी, तो ये हमारे साथ अन्याय है। तीसरा पॉइंट देखो, ब्रू कम्युनिटी के लोगों को त्रिपुरा के रिलीफ कैंप से मिजोरम में रीसेटल करने का जो निर्णय था वो इसलिए इंप्लीमेंट नहीं हो पा रहा था क्योंकि मिजोरम के कुछ लोकल एनजीओज के द्वारा इसका विरोध किया जा रहा था। बट देखो उनको अब त्रिपुरा में ही सेटल किया जा रहा है, इसका भी तो विरोध किया जा रहा है त्रिपुरा के कुछ एनजीओज के द्वारा, कुछ ऑर्गेनाइजेशंस के द्वारा।
तो ये तीन पॉइंट्स मेन हैं जिसको लेके जो एग्रीमेंट साइन हुआ उसको क्रिटिसाइज किया जा रहा है। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.